Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Jindal stainless की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, और कंपनी की ओर से 2 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है और ये एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे, करोड़ में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करें तो 9509 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9166.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 9803 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 8805.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 8262.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 8885.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंस में भी डिक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद इस कंपनी का यहाँ पे एक्सपेंस जो इंक्रीज हुआ ये इन्वेंट्रीज में हुआ, 417.9 करोड़ का चार्ज किया और पिछले क्वार्टर में ऐड हुआ था 577 करोड़ का, इस वजह से प्रॉफिट में डाउन है। और एक्सेप्शनल आइटम्स में कंपनी को 1.6 करोड़ का खर्च हुआ था। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 701.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 916.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 957 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 500.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 691 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 716 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। EPS 6.07 rupees का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल होती हुई नजर आ रही है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। एक तो ईयर ऑन ईयर की इनकम में डाउन है, लेकिन एक्सपेंस ज़्यादा होने के कारण क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में भी डाउन देखने को मिला है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 38,731.5 रुपये करोड़ का, पिछले साल मतलब 23 में 35,823 करोड़ का इनकम में इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस 35,291 करोड़ का, 23 में 33,159 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 3592.4 करोड़ का, 23 में 2773.9 करोड़ का इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट 2693.4 करोड़ का, 23 में 2083.8 करोड़ का इंक्रीज किया है। EPS है 32.94 रुपीज़ का, 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड में अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फॉल है प्रॉफिट में, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करेंगे तो कंपनी के जो ऑपरेटिंग मार्जिन है गाइस अराउंड अगर देखा जाए तो 10.95% का ऑपरेटिंग मार्जिन है, प्रॉफिट मार्जिन है 5.3% का। दोनों quarter on quarter year on year में डाउन है, बट फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया है। अगर हम इसके stand alone financial result cover करें गाइस तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो अराउंड इनकम है 9581.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9317.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 9476.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 8977.36 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 8342.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 8590.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था।
Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है, लेकिन यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 635.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 974.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 885.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया है, इसलिए गाइस कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा डाउन है। और अगर हम इसके EPS net profit की बात करेंगे तो कंपनी का नेट प्रॉफिट है 476 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 779 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 659 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। EPS 5.78 rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया। और गाइस इसका जो रिजल्ट आया 5:30 में इसके रिजल्ट आया है इवनिंग में, और इसका शेयर 682.85 रुपीज़ पे क्लोज किया था और रिजल्ट 4% का क्रैश किया, मतलब बहुत बुरी तरह से क्रैश किया गया आज के दिन इसके शेयर में। 1 वीक में 1.5% का लॉस है, 1 मंथ में 1.5% का लॉस है, 3 मंथ में 19.5%, सॉरी 13.59% का प्रॉफिट है, अप्रॉक्स 14% की प्रॉफिट है, लेकिन 6 मंथ्स में 45% की प्रॉफिट है। तो गाइस कंपनी के शेयर अगर देखा जाए तो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया और गाइस इसलिए कंपनी के चांसेस कि अब इसमें जो है सो फॉल होने के चांसेस अब ज़्यादा है, क्योंकि गाइस रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला, इसलिए गाइस चांसेस है कि अब इसमें जो है सो और भी ज़्यादा क्रैश हो सकता है। अगर आप प्रॉफिट में गाइस रिस्क नहीं चाहते आप तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और वेट कर सकते हैं करेक्शन होने का। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.